दोस्तों, क्या आप भी सफ़ेद बालों की समस्या से परेशान हो चुके हैं और कोई ऐसी नेचुरल चीज़ ढूंढ रहे हैं दोस्तों जो आपके प्रीमैच्योर ग्रे हेयर की समस्या को समाप्त कर दे, जिसे बनाना आसान हो, जिसे लगाना आसान हो और जिसका रिजल्ट हमें पहली बार में ही दिखाई देने लगे। आज मैं आपके लिए बिल्कुल वही रेमेडी लेकर आई हूँ। बालों का झड़ना कम होगा, बालों में कालापन आएगा, आपकी उम्र होगी तभी बाल आपके सफ़ेद होंगे। आजकल हमने बहुत से लोगों को देखा दोस्तों, 35-40 साल के होते हैं और बाल सफ़ेद होने लगे लगते हैं। बालों की जड़ों को जब प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलते हैं, पोषक तत्व नहीं मिलते हैं, तो बाल हमारे झड़ने लगते हैं, बाल टूटने लगते हैं और बाल जल्दी सफ़ेद होने लगते हैं। तो प्रीमैच्योर ग्रे हेयर की समस्या को समाप्त करने के लिए मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया है कलौंजी। इसे मंगरेल, इसे ब्लैक क्यूमिन सीड भी कहा जाता है। ये बीज जैसे दिखने में काले हैं, बिल्कुल ऐसे ही बालों को काला बनाते हैं। अगली चीज़ जो कि मैं यहाँ इस्तेमाल करूँगी मंगरेल के साथ, वो है चाय की पत्ती। कोई सी भी चाय की पत्ती लीजिए, जिस भी टी लीफ का इस्तेमाल चाय पीने में करते हैं, बस वही चाय की पत्ती आपको लेना है। एक बड़ा चम्मच भरकर चाय पत्ती लें। चाय पत्ती भी एक बहुत बेहतरीन ब्यूटी प्रोडक्ट है, बालों के लिए एक नेचुरल हेयर डाई के रूप में काम करती है। अगली चीज़ आंवला। आंवला बालों की कोई रेमेडी हो और हम आंवले का इस्तेमाल ना करें, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। पुराने समय से ही इस चमत्कारिक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी का इस्तेमाल बालों को काला करने, बालों को घना करने, बालों को लंबा करने के लिए आंवले का इस्तेमाल किया आता जा रहा है। विटामिन सी से भरपूर होता है आंवला, हमारे स्कैल्प को हेल्दी बनाता है और जब हमारे सिर की त्वचा हेल्दी होगी, हमारे स्कैल्प में किसी तरह का इन्फेक्शन नहीं होगा, तो बाल झड़ना अपने आप ही रुक जाएगा। ये हैं आंवले के कुछ सूखे हुए टुकड़े, जिसे मैं इसी तरह से सुखाकर साल भर के लिए स्टोर करती हूँ। इन्हें पीस कर भी आप पाउडर बना सकते हैं या बाज़ार से भी आंवला पाउडर ला सकते हैं। मैंने भी वो आंवले की डब्बी जो है बाज़ार से ही खरीदी है पाउडर की और इसे सुखाकर घर पर रखा है। किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर से आंवला पाउडर लाइए, अच्छा शुद्ध आंवला पाउडर लाएं ताकि रिजल्ट 100% मिले। यदि आप भी कोई ऐसी चीज़ तलाश कर रहे हैं जो आपके प्रीमैच्योर ग्रे हेयर की समस्या को समाप्त करे, तो मेरी इस आयुर्वेदिक रेमेडी को जरूर ट्राई करें। लोहे के बर्तन में जब भी हम कोई डाई बनाते हैं, हमारा डाई 100% ज़्यादा पावरफुल बनता है। इसमें आयरन के तत्व भी आ जाते हैं। गैस की फ्लेम को स्लो किया है। लोहे की कढ़ाई में 1 टेबल स्पून मैंने आंवला पाउडर डाला है। आप चाहें तो डबल क्वांटिटी भी कर सकते हैं। साथ में डालिए कलौंजी। अगर 2 चम्मच आंवला पाउडर है तो 2 चम्मच कलौंजी पाउडर, 2 चम्मच चाय पत्ती का चाय पत्ती ले सकते हैं, क्योंकि अभी हमें सारी चीज़ों को ग्राइंड करना है, अच्छी तरह से इसे भूनना है, ड्राई रोस्ट करना। देखिए आंवला पाउडर का रंग बदलने लगा है, साथ ही साथ कलौंजी और चाय पत्ती का रंग भी बदलना स्टार्ट हो रहा है। धीमी आंच पर इसे कम से कम आठ से नौ मिनट तक आपको धीरे-धीरे इसे भून लेना है, सेक लेना है। कोशिश करें आयरन वेसल का ही इस्तेमाल करें। हम लोग बोलते हैं ना लोहे की कढ़ाई में खाना बनाओ ताकि हमारे भोजन में, हमारे खाने में लोह तत्व आयरन की क्वांटिटी आ सके। उसी तरह स्कैल्प को और ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए हमेशा बालों के लिए जो भी हेयर पैक बनाते हैं, हेयर टॉनिक बनाते हैं, कोशिश करें आयरन वेसल का इस्तेमाल करें। अब आप देख सकते हैं सारी चीज़ों की रंगत बदल गई है दोस्तों, चाय पत्ती, कॉफ़ी, सारी चीज़ें। अब इन्हें मैं लोहे की कढ़ाई से निकाल रही हूँ और ठंडा करने रख रही हूँ। जब बिल्कुल ठंडा हो जाए इसे ग्राइंड कर लीजिए ताकि कहीं भी चाय पत्ती या किसी चीज़ के टुकड़े ना रहें, हमारे बालों में फंसने ना पाए। एक ऐसा नेचुरल हेयर डाई का पाउडर है जो कि बहुत ताकतवर है दोस्तों। इसमें आंवला है, इसमें कलौंजी और मंगरेल है। कलौंजी जिसे हम लोग मंगरेला बोलते हैं, हम लोग खाने में इस्तेमाल करते हैं, एक ऐसे बीज होते हैं जो कि सौ बीमारियों को ठीक करने की ताकत रखते हैं। कलौंजी का एप्लीकेशन भी करें बालों पर, कलौंजी का कंजप्शन भी करें। एक चुटकी कलौंजी को रोज़ खाएं या कलौंजी को रोज़ के खाने में ज़रूर डालिए आप। रोटी, पूड़ी, पराठे के आटे में एक चुटकी कलौंजी डाल दें। सब्जी के बघार में जैसे राई जीरा डालते हैं ना चुटकी भर, बिल्कुल ऐसे ही इसका इसे डालना शुरू करें। कई बीमारियां दूर होती हैं दोस्तों। कलौंजी के बीजों में भरपूर मात्रा में प्रोटीन होने के कारण हमारे हेयर सेल को स्ट्रांग बनाता है। जब हमारे बालों की जड़ों को इतना अच्छा नरिशमेंट मिलेगा तो अपने आप जड़ें मजबूत होंगी। बाकी पाउडर को मैंने एक डिब्बी में स्टोर किया, आप देख सकते हैं, ताकि अगली बार, अगले सप्ताह जब मैं इस रेमेडी को फिर से लगाऊं तो मुझे बना हुआ पाउडर मिले। मैं हमेशा ज़्यादा बनाकर रखती हूँ। और दो तरह से आज आपको इस नेचुरल हेयर डाई का बालों पर इस्तेमाल करना बताने वाली हूँ। सबसे पहला तरीका है सरसों का तेल। सरसों का तेल लीजिए, कम से कम चार से पाँच बड़ा चम्मच सरसों का तेल डालिए, धीरे धीरे करके डालिए ताकि थोड़ा सा हमें इस तेल को अच्छे तरह से मिक्स करना है। आपको जितनी ज़रूरत है उतना तेल डालिए। आप सरसों तेल की जगह नहीं पसंद करते हैं तो नारियल का तेल भी ले सकते हैं। सरसों के तेल में इस नेचुरल हेयर डाई के पाउडर को मैंने डाल दिया है। दो चम्मच अच्छे से मिक्स करिए। जब भी बालों में तेल लगाएं, सप्ताह में दो बार इस तेल को लगाना है। एक ऐसा बालों को काला करने का ऑयल है ये, जो आपके बालों को झड़ने से बचाएगा। इसमें कलौंजी है, आंवला है, चाय पत्ती एक बहुत बेहतरीन ब्यूटी प्रोडक्ट है। चाय पत्ती में विटामिन सी होता है, विटामिन ई होता है, इसीलिए हमारे स्किन के लिए और हमारे बालों के लिए टी लीफ बहुत फ़ायदेमंद है। दूसरे हेयर डाई पाउडर में मैंने एलोवेरा जेल का इस्तेमाल किया है। दो चम्मच एलोवेरा जेल लीजिए, इस हेयर डाई पाउडर को डालिए और मिक्स करिए। दोनों में से जो तरीका आपको ज़्यादा अच्छा लगे। कई बार आप लोगों को ये रहता है कि बाल चिपचिपे हो जाते हैं, हम सरसों तेल लगा रहे हैं, आप एलोवेरा जेल के साथ मिलाकर भी लगा सकते हैं।
जितना हो सके दोस्तों नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल करें। प्रकृति ने हमें बहुत सी ऐसी चीज़ें दी है जिसके द्वारा लंबे समय तक हम अपने स्किन को, अपने बालों को हेल्दी बनाकर रख सकते हैं। बाल झड़ने का कारण यही है, हम लोग बहुत ज़्यादा केमिकल वाली चीज़ों का बालों पर इस्तेमाल करते हैं। कुछ कुछ बाल सफ़ेद दिखे तुरंत बाज़ार का हेयर डाई लगा लेते हैं। तो आप देख सकते हैं मेरे भी कुछ कुछ बाल, दोस्तों मैं तो खैर मेरी उम्र तो हो चुकी है, मैं खुद ही 58 59 ईयर की हूँ। इस उम्र में अगर मेरे बाल सफ़ेद हो रहे हैं ना तो कोई बात नहीं है। उम्र के साथ बालों का सफ़ेद होना एक साधारण सी बात है। माथे के पास के जो छोटे छोटे बाल हैं ना, बस वही सफ़ेद है मेरे मेरे बाल बहुत ज़्यादा सफ़ेद नहीं है। इसलिए मैंने माथे के पास के, सिर के ऊपर के, मांग के पास के जो मेरे थोड़े बाल सफ़ेद हैं उन पर डबल कोट लगा रही हूँ, ज़्यादा लगा रही हूँ। सिर में पीछे की तरफ मेरे बाल सफ़ेद नहीं हैं। जितना हो सके नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल करें। दोस्तों क्या होता है, कुछ कुछ बाल सफ़ेद दिखे ना, हम लोग डर जाते हैं, अरे हमारे बाल सफ़ेद होने लगे, तुरंत बाज़ार से केमिकल वाला हेयर डाई खरीद लाते हैं जो कि हमारे बचे कुचे काले बालों को भी सफ़ेद बना देता है। इसलिए जितना हो सके नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल करें, केमिकल की चीज़ों से बचकर रहें। तो इस डाई को इस मैं अभी एलोवेरा जेल और सरसों तेल दोनों के साथ आपको दिखा रही हूँ इस वीडियो में लगाकर। कम से कम आधे घंटे रखूँगी, आधे घंटे के बाद हेयर वॉश कर लूँगी। मेरा परिवार मुझे एक कमेंट जरूर कर दे। इस वीडियो को दुनिया के किस शहर से देख रहे हैं कमेंट में वो लिखिएगा, साथ ही साथ कमेंट में अपना नाम लिखिए ताकि अगले वीडियो में मैं आपको धन्यवाद बोलने, thanks बोलने के लिए आपका और आपके शहर का नाम अनाउंस कर सकूं। तो इस तरह से मैंने इस नेचुरल हेयर डाई को लगाया है, आधे घंटे रखूंगी। अभी मैंने जेल के साथ लगाया है, अब आपको तेल के साथ लगा कर दिखा रही हूँ। वीडियो पसंद आया हो परिवार को, वीडियो को लाइक करिएगा। Tips Theatre चैनल पर पहली बार आए हैं तो Tips Theatre चैनल को सब्सक्राइब करें।